जय हिंद everyone, I welcome you all to my YouTube channel English from basic by Nagendra sir. मेरे प्यारे बच्चों, मेरे मित्रों और प्यारे देशवासियों, मैं एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं मेरे मित्रों, तो आप इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, जिससे भविष्य में आपको सारे वीडियोज़ मिलते रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ आज का क्लास। बिल्कुल अगर बात करूं मेरे बच्चों आज का टॉपिक क्या है, तो आज का जो टॉपिक है वह है वॉइस। जी हाँ, वॉइस यानी active voice और Passive Voice की बात कर रहा हूं मैं। और इसको हिंदी में क्या कहते हैं, vachya. और इसका इंग्लिश में एक और नाम है जिसको कहते क्या है, ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंस। आपको लग रहा होगा सर active voice passive voice में सर ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंस कहाँ से ला दिए। मेरे बच्चों मैं आपको बताऊं, ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंस का मतलब active voice passive voice से ही है। कैसे, इसका मतलब क्या होता है, ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंस का मतलब to change the sentence without changing the meaning of sentence. यानी सेंटेंस तो चेंज होगा, ध्यान दीजिएगा, सेंटेंस तो बदलेगा लेकिन सेंटेंस का कोई अर्थ नहीं चेंज होगा, सेंटेंस का मीनिंग कोई चेंज नहीं होगा। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं कहूँ, उदाहरण के लिए आपको मैं बताऊँ, Mohan writes a letter, Mohan एक पत्र लिखता है। इसको मैं अगर अगर पैसिव में इसको चेंज करूं तो a letter is written by Mohan, Mohan के द्वारा एक पत्र लिखा जा रहा है। यानी मैं ये कहूँ मोहन एक पत्र लिखता है या मोहन के द्वारा पत्र लिखा जाता है, बात एक ही हुई। यानी वाक्य जरूर बदला लेकिन वाक्य का अर्थ नहीं बदला। We we change the sentence but the meaning of sentence could not be changed. So इसीलिए इसको कहा जाता है ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंस। और एक चीज़ और बहुत इंपॉर्टेंट बात, आपको जानकर आश्चर्य होगा मेरे बच्चों, रियली आपको बहुत आश्चर्य होगा कि मैं आपको बताऊं, जो स्पोकन लैंग्वेज होता है या रिटर्न में की बात मैं करूं, ज़्यादातर हम आप जो सेंटेंस बोलते हैं वह क्या होता है, वह active voice नहीं बल्कि Passive Voice होता है। जी हाँ, हम आप जो सेंटेंस बोलते हैं आप कभी नोटिस नहीं किए होंगे, अब आप नोटिस करिएगा बोलते समय या जब पढ़ रहे होंगे, ज़्यादातर सेंटेंस जो हम आप बोलते हैं, लिखते पढ़ते हैं, वह Passive Voice में होता है। जी हाँ, चलिए शुरू करते हैं। तो अगर बात करें हम वाच्य की, यानी बात करें हम वॉइस की, तो इंग्लिश में इसको कहते हैं वॉइस, हिंदी में कहते हैं वाच और इंग्लिश में ट्रांसफॉर्मेशन मैंने आपको पहले ही बताया। चलिए देखते हैं यहाँ क्या होता है। The voice of a verb tells whether the subject of the sentence performs और रिसीव्स द एक्शन. देखो मेरे बच्चों, वॉइस होता क्या है, कोई भी वर्ब, ध्यान दो, वॉइस ऑफ वर्ब, वर्ब हमको यह बताता है सब्जेक्ट के बारे में कि सब्जेक्ट परफॉर्म कर रहा है किसी भी वर्क को या वो रिसीव कर रहा है वर्क को, कोई भी एक्शन को वहाँ परफॉर्म कर रहा है कि रिसीव कर रहा है। अगर सब्जेक्ट परफॉर्म कर रहा है कोई एक्शन को तब तो वहाँ active voice हो गया, और अगर सब्जेक्ट रिसीव कर रहा है तो वहाँ हो गया Passive Voice. चलिए इसको और अच्छे से हिंदी में और अच्छे से समझते हैं, ठीक है। तो अगर बात करें हिंदी की, तो देखिए हिंदी में इसलिए मैंने आपकी सुविधा के लिए लिखा है, क्रिया के जिस रूप से यह जाना जाए कि वाक्य में क्रिया का मुख्य संबंध कर्ता या कर्म से है, वह वाच्य कहलाता है। यानी वॉइस, वाच किसे कहेंगे? क्रिया का मुख्य संबंध। ध्यान दीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट बात, क्रिया के जिस रूप से यह जाना जाए कि क्रिया का मुख्य संबंध, यानी जो वर्ब है, जो क्रिया है, उसका रिलेशन किससे है? अगर सब्जेक्ट से है तो active voice है, अगर ऑब्जेक्ट से है तो Passive Voice है। यानी पूरे वाक्य में, पूरे सेंटेंस में प्रधान कौन है, मुख्य कौन है, मेन कौन है, पूरे सेंटेंस का जो हेड है, जो मेन है, अगर सब्जेक्ट है तब तो वह active voice हो गया, अगर ऑब्जेक्ट को ही सब्जेक्ट बनाया गया है तब तो Passive Voice हो गया। चलिए इसको और भी अच्छे से आपको अभी मैं समझाऊंगा, थोड़ा आगे आप समझेंगे और भी अच्छे से क्लियर होगा। चलिए आगे देखते हैं। और अगर बात करें वॉइस की, तो वॉइस के कितने पार्ट होते हैं मैंने आपको शायद बताया नहीं। यहाँ आप देखेंगे वॉइस के दो पार्ट होते हैं, active voice और Passive Voice. कितने पार्ट होते हैं वॉइस के? दो पार्ट होते हैं, active voice और Passive Voice. जी हाँ, चलिए देखते हैं active voice क्या होता है। Active voice को कर, कर्तवाच्य कहते हैं और Passive Voice को कर्मवाच्य हिंदी में कहते हैं। चलिए एक एक करके देखते हैं active voice क्या होता है। अगर बात करूं मैं active voice की, तो active voice क्या है? In active voice the subject performs the action expressed by the verb. Exactly active voice में जैसा कि मैंने आपको बताया, active voice में क्या होता है मेरे बच्चों, जो सब्जेक्ट होता है वही एक्शन को परफॉर्म करता है, कर्ता ही करने वाला होता है क्रिया को, कार्य करने वाला कौन होता है? कर्ता होता है। और Passive Voice में जस्ट उल्टा होता है, जो मुख्य होगा वो कौन होगा? कर्म होगा। चलिए एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे ही राइट्स अ लेटर, वह पत्र लिख लिखता है। कौन पत्र लिखता है? वह लिखता है। अच्छा, दूसरी बात, एक चीज़ और इंपॉर्टेंट बात ध्यान दीजिए, आप देख रहे होंगे इस पूरे सेंटेंस को बहुत ही अच्छे, बड़े अच्छे से और ईजिली आप समझेंगे कि यहाँ पर जो सब्जेक्ट है कौन सा है? ही है। तो ये तो सब्जेक्ट हो गया, ये वर्ब हो गया, ये ऑब्जेक्ट हो गया, ये सब्जेक्ट, ये वर्ब और ये ऑब्जेक्ट। यानी यहाँ जो मुख्य काम कर रहा है, एक्शन परफॉर्म करने का काम कौन कर रहा है? सब्जेक्ट कर रहा है, यानी ही कर रहा है। यानी जब सब्जेक्ट कोई काम परफॉर्म करे, कोई एक्शन परफॉर्म करे, तो ध्यान दीजिए, तो उसको वहाँ पर क्या होगा? Active voice. तो ये क्या है? Active voice है। ठीक है, तो आप समझ पाए होंगे active voice क्या होता है। चलिए देखते हैं Passive Voice क्या होता है। In passive voice what happens? In passive voice subject receives the action expressed by the verbs. Exactly in passive voice क्या होता है? सब्जेक्ट क्या करता है? रिसीव करता है एक्शन को एक्सप्रेस्ड बाय द वर्ब. ठीक है, कैसे? अभी एग्जांपल से आपको मैं बताता हूँ। A letter is written by him, he writes a letter, अभी था ना, ही राइट्स अ लेटर, वह पत्र लिखता है। बात एक ही है लेकिन लिखने का तरीका बदल गया, मतलब जहां सब्जेक्ट था वहां ऑब्जेक्ट, जहां ऑब्जेक्ट था वहां सब्जेक्ट। ठीक है, तो देखिए अ लेटर ऑब्जेक्ट था, यहाँ सब्जेक्ट हो गया। ठीक, तो इसलिए Passive Voice हो गया।
A letter is written by him. ठीक है मेरे बच्चों, चलिए और भी अच्छे से अभी आप एग्जाम्पल से समझेंगे। पहले समझते हैं some important points about passive voice. चलिए मैं आपको बताता हूँ बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। यस, आपको जानना चाहिए कि Passive Voice जब आप एक्टिव से पैसिव में चेंज कर रहे हैं तो इनको आपको जानना चाहिए। So let us see some important points about passive voice. तो अगर पहले पॉइंट्स की बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, use third form of the verb. हमेशा Passive Voice में क्या होता है, third form of the verb use होता है, पहली बात। Second, change subject into object and object into subject. ध्यान दीजिए, जैसा कि मैंने बताया सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट हो जाता है, ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट हो जाता है। ध्यान दीजिए मेरे बच्चों, सब्जेक्ट की जगह ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट की जगह सब्जेक्ट हो जाता है। किसमें, पैसिव में जब चेंज करते हैं एक्टिव से हम, जब एक्टिव से पैसिव में चेंज करेंगे तो दोनों आपस में इंटरचेंज होगा, सब्जेक्ट की जगह ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट की जगह subject. Exactly. Let us see the next, only the sentence with transitive verbs can be changed into passive voice except some exceptions. Yes मेरे बच्चों, आपको ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। केवल और केवल वही सेंटेंस Passive Voice में चेंज करेंगे जिस, जिनका वर्ब, जो वर्ब ट्रांजिटिव है। केवल ट्रांजिटिव वर्ब वाले सेंटेंस को ही हम पैसिव में चेंज करेंगे। ऐसा नहीं कोई भी सेंटेंस इंग्लिश का है उसको पैसिव में चेंज कर दोगे, ऐसा नहीं है। अगर ऐसा, ऐसा आप कर रहे हैं तो बिल्कुल गलत कर रहे हैं। जैसे मैं आपको एक सेंटेंस बोलूँ, I am going to Allahabad, अब इसको अगर कोई कहे कि मैं चेंज कर दूंगा Allahabad is gone to, gone by me, बिल्कुल गलत है। ठीक है, क्यों? क्योंकि इसमें जो वर्ब है वो इंट्रांसिटिव है। तो कैसे आप जानेंगे एक ट्रांजिटिव इंट्रांसिटिव, इसके लिए भी मैं आपको बता दे रहा हूँ। ठीक है, अभी मैं आगे बताऊंगा, इसी में है, इसी में है। चलिए अगला देखते हैं, पुट द क्वेश्चन विथ, ध्यान दीजिए, यस, कैसे आप जानेंगे, मैंने यहाँ लिखा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, आप कहीं से भी कैसे भी जान जाएंगे। कैसे आप जानेंगे कि ये ट्रांजिटिव वर्ब है या इंट्रांसिटिव, इसका पैसिव बनेगा इस सेंटेंस का या नहीं बनेगा। तो आप सबसे पहला काम क्या करेंगे, दो तरीका है। एक तो ये तरीका है जैसा कि रेन मार्टिन में दिया गया है, how you will understand this is active, this is transitive verb और इंट्रांसिटिव वर्ब। तो उसके लिए क्या करेंगे, put the question, put the question जो मैंने यहाँ दिया है ये वह तरीका नहीं है, ये तो सबसे ईजी तरीका है। तो जो रेन मार्टिन में दिया गया वह यहाँ दिया गया है, the verb that needs an object to complete its meaning is called transitive verb, यानी the verb that requires an object to complete its meaning is called transitive verb. यानी ऐसे वर्ब, इंग्लिश में ऐसे वर्ब, ऐसी क्रियाएं जिनको किसी कर्म की आवश्यकता पड़ेगी उसका मीनिंग पूरा करने के लिए, उसको ट्रांजिटिव वर्ब कहते हैं। और ऐसे verb, the verbs which don't need any object to complete its meaning is called what, intransitive verb. ये तो पहला तरीका। अगर आप ऐसे पहचान पा रहे हैं ऑब्जेक्ट को तब तो अच्छी बात है, नहीं तो कभी-कभी क्या होगा कि आपको ऐसे पहचानने में दिक्कत होगी कि यार इसमें ऑब्जेक्ट है या कंप्लीमेंट है, क्या है। तो अगर ऐसी प्रॉब्लम है तो आपके लिए दूसरा सोल्यूशन यहाँ है। क्या करेंगे, put the question with what and whom to know whether the sentence will be changed into passive और नॉट। अगर आपके पास कोई सेंटेंस है, आपको लग रहा है यार इसको सेंटेंस को पैसिव में चेंज किया जा सकता है कि नहीं, तो उसके लिए आप सरल सा एकदम उपाय है, आप व्हाट और हुम से क्वेश्चन करेंगे। क्या करेंगे मेरे बच्चों? आप व्हाट और हुम से क्वेश्चन करिए, अगर आपको आंसर मिल जाए, ध्यान दीजिए, अगर आपको आंसर मिल जाए तो जानिए इसका Passive Voice होगा, अगर आपको आंसर ना मिले तो उसका पैसिव नहीं होगा। एग्जाम्पल के लिए जैसे मैंने लिखा ही राइट्स अ लेटर, वह एक पत्र लिखता है या वह पत्र लिखता है। क्या लिखता है? पत्र लिखता है। व्हाट से क्वेश्चन किए, किससे क्वेश्चन किए? व्हाट से क्वेश्चन किए, और जब व्हाट से क्वेश्चन किए तो आंसर मिला लेटर। ठीक, हुम से I I wrote a letter to him, अगर यहाँ करें whom, whom he wrote a letter to him, तो केवल दो ही वर्ड यूज करिएगा, व्हाट और हुम। हिंदी में अब समझ लीजिए, क्या और किसी से प्रश्न करिए, अगर उत्तर मिल जाए तब तो वहाँ सकर्मक क्रिया है, नहीं तो अकर्मक क्रिया है। ट्रांजिटिव वर्ब मतलब सकर्मक क्रिया, इनट्रांजिटिव मतलब अकर्मक क्रिया। तो कैसे आप जानेंगे इस सेंटेंस का, ये सेंटेंस पैसिव में चेंज होगा कि नहीं? केवल इतना याद रखिए, व्हाट और हुम से क्वेश्चन करिए। यानी हिंदी में अगर आप चाहते हैं तो आप क्या और किसी से प्रश्न करिए, अगर उत्तर मिल जाए तब तो उसका पैसिव बनेगा, नहीं मिला तो नहीं बनेगा। ठीक है। अच्छा, उसके साथ साथ एक चीज़ मैंने आपको बताया, सारे ट्रांस केवल वर्ब अगर ट्रांजिटिव है तभी पैसिव बनेगा, लेकिन कुछ ऐसे भी वर्ब हैं जो इनट्रांजिटिव हैं लेकिन उनका पैसिव बनता है, तो वो एक्सेप्शनल केस हैं। चलिए उसको मैं आपको बताऊंगा, अभी तो ये पहला वीडियो है, आप देखिए, इसके बाद मैं आपको बताऊंगा। चलिए अब बात करते हैं अगला जो पॉइंट है, use the verb according to the new subject. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है मेरे बच्चों, ध्यान दीजिए। जब आप एक्टिव से पैसिव बनाएंगे तो ये आप इम्पॉर्ट ये इंपॉर्टेंट बात याद रखेंगे भाई। देखिए जैसे ये सेंटेंस है, we are singing a song, we are singing a song, इसमें सब्जेक्ट we है तो वी के अकॉर्डिंग आ गया आर, ये तो active Voice है, लेकिन जब पैसिव बनाएंगे तो इसका ऑब्जेक्ट क्या है भाई, we subject हो गया, we subject हो गया, ये हेल्पिंग वर्ब हो गया, ये मेन वर्ब हो गया और ये ऑब्जेक्ट हो गया, यानी सब्जेक्ट वर्ब और ऑब्जेक्ट, तो ऑब्जेक्ट हो गया अ सॉन्ग। तो जब सब्जेक्ट we था, प्लूरल था, तब तो यहाँ आर था, ध्यान दीजिए वी था तो आर था, लेकिन अ सॉन्ग ये सिंगुलर नंबर का सब्जेक्ट है, एक वचन का करता है, तो इसके साथ क्या आएगा, इज आएगा। तो याद रखेंगे जब भी आप पैसिव में चेंज करेंगे तो जो नया सब्जेक्ट आपका आएगा, जो न्यू सब्जेक्ट होगा, जो ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट बनेगा, उ, उसी के अकॉर्डिंग आप यूज करेंगे क्या, हेल्पिंग वर्ब। अच्छा यहाँ ध्यान दीजिए, यस आप देख रहे होंगे जैसा कि ये Active Voice, ये Passive Voice, ठीक है। We are singing a song, a song is being sung by us, और सब्जेक्ट का किस तरह से ऑब्जेक्ट हुआ है, जैसा कि मैं आपको बताया, सब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट हो जाएगा, ऑब्जेक्ट का सब्जेक्ट, we का अस, अस का वी, आई का मी, मी का आई, ही का हिम, हिम का ही, हर का she, she का हर, ठीक, दे का देम, देम का दे, इस तरह से चेंज होगा, याद रखेंगे। चलिए अगला देखते हैं। <clears throat> एक चीज़ और, note we will study active and active voice and passive voice through voice through the following. Yes, आप याद रखेंगे मेरे बच्चों, ये भी इंपॉर्टेंट बात, कहाँ कहाँ पढ़ेंगे हम, किसका कौन कौन से ऐसे सेंटेंसेज हैं या ग्रामर का कौन कौन सा वो पार्ट है जिसका हम पैसिव में बदलेंगे या जिसको हम पैसिव में बदलेंगे। क्या है वहाँ, टेंस को हम पैसिव में पढ़ेंगे, इंपरेटिव सेंटेंस को पढ़ेंगे, मॉडल वर्ब्स को पढ़ेंगे और कुछ कंबाइंड सेंटेंसेज होंगे। जी हाँ, कुछ थोड़ा डिफिकल्ट है ये, लेकिन मैं ईजी बना दूंगा, ठीक है। तो tense, imperative sentence, modal verbs और कंबाइंड सेंटेंस, बस यही इतना पढ़ना है हमको। अगर बात करूं active voice और passive voice तो इतना हमको पढ़ना है। चलिए देखते हैं, सबसे पहले टेंस की बात करेंगे हम। यस, सबसे पहले अगर टेंस की बात करें मेरे बच्चों तो मैं आपको बताना चाहूँगा सारे टेंस का पैसिव नहीं बनता है। सबसे पहले मैं आपको प्रेजेंट टेंस बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले मैं ये भी बता दूंगा आपको कि सारे टेंस का पैसिव नहीं बनेगा। अगर बात करूं कौन कौन से टेंस हैं जिनका बनेगा, तो सारे टेंस में ध्यान दीजिए present perfect continuous, past perfect continuous और फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस, ये तीनों का Passive Voice नहीं बनेगा और फ्यूचर कंटिन्यूअस का नहीं बनेगा। एक बार फिर से मैं रिवाइज कर रहा हूँ, सारे प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर तीनों टेंस को अगर देखें तो इनमें से प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस का नहीं बनेगा, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस का नहीं बनेगा, फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस का नहीं बनेगा और फ्यूचर कंटिन्यूअस का नहीं बनेगा। ठीक, फ्यूचर कंटिन्यूअस का भी Passive Voice नहीं बनेगा। बाकी जितने बचे टेंस के पार्ट्स सारे का हम active voice से Passive Voice में चेंज करेंगे। मैं आपको रूल बताऊंगा, एक एक करके सबका एग्जाम्पल दूंगा और समझाऊंगा। चलिए देखते हैं। सबसे पहले प्रेजेंट एंड डेफिनिट टेंस, तो इसका रूल क्या है मेरे बच्चों, चलिए देखते हैं इसका रूल क्या है। जी हाँ, यस, तो अगर बात करें प्रेजेंट एंड डेफिनिट टेंस की तो सबसे पहले क्या करते हैं, न्यू सब्जेक्ट। सबसे पहले क्या लिखेंगे मेरे बच्चों, सबसे पहले न्यू सब्जेक्ट लिखेंगे। न्यू सब्जेक्ट क्यों लिख रहा यहाँ पर मैंने लिखा है क्योंकि ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट बनेगा। तो, तो जो जो ऑब्जेक्ट है सेंटेंस का, भाई देखिए जैसे हरी है, हरी सिंग्स अ सॉन्ग, इसमें सब्जेक्ट कौन सा, हरी है, वर्ब क्या है, सिंग्स है, और ऑब्जेक्ट क्या हो गया आपका, अ सॉन्ग हो गया। ठीक, तो जब हम Passive Voice में चेंज करेंगे, ध्यान दीजिए यहाँ पर बीइंग नहीं होगा, एक गलती से लिखा जा गया लिखा गया है, यस, इसको काट देंगे। तो देखिए जब इसको मैं चेंज कर रहा हूँ तो भाई जो ऑब्जेक्ट का सब्जेक्ट बनेगा था, अ सॉन्ग क्या है, ऑब्जेक्ट है, तो भाई न्यू सब्जेक्ट हुआ कि नहीं, इसीलिए मैंने यहाँ पर लिखा है new subject. New subject means जो ऑब्जेक्ट है वही जब सब्जेक्ट बनेगा तो न्यू सब्जेक्ट हो जाएगा। तो न्यू सब्जेक्ट को यूज करेंगे सबसे पहले, इसके बाद इज एम आर का यूज करेंगे सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, जो सब्जेक्ट आएगा उसी के अकॉर्डिंग हम यूज करेंगे। अगर सब्जेक्ट सिंगुलर नंबर है तो इज का यूज करेंगे, आई के साथ हमेशा एम, बाकी अगर प्लूरल है तो आर। इसके बाद third form of the verb use होगा, ठीक है। इसके बाद बाय यूज करेंगे, फिर ऑब्जेक्ट यूज करेंगे, इसके बाद अगर कुछ बचा है तो उसको लिखेंगे अदर वर्ड, ठीक है। तो ये है आपका रूल, ये है आपका structure of sentence, how you will change from active voice to passive voice. Yes, तो चलिए आपको दिखा बताते हैं एग्जाम्पल। यस, एग्जाम्पल में किस तरह से है। यस, तो अगर बात करें पहला example, Hari sings a song. तो सबसे पहले मैंने लिखा क्या, मैंने आपको बताया न्यू सब्जेक्ट, न्यू सब्जेक्ट लिएगा सॉन्ग, फिर इसके बाद हेल्पिंग वर्ब इज आ गया, क्योंकि यह क्या है, इसको काट देते हैं, ठीक है, ये गलत है, बीइंग नहीं होगा, इज आ गया क्योंकि ये सिंगुलर नंबर का सब्जेक्ट है। इसके बाद third form of the verb sung आ गया, फिर इसके बाद बाई आ गया, इसके बाद ऑब्जेक्ट क्या है, हरी, हरी आ गया, अदर वर्ड है नहीं इसलिए अदर वर्ड कुछ लिखा नहीं गया। चलिए अगला सेंटेंस देखते हैं, we do not play cricket at home. अगर निगेटिव सेंटेंस की बात करें तो निगेटिव सेंटेंस में क्या होगा, बस यहाँ इज एम आर है इसी के बाद नॉट लग जाएगा, ठीक, इज एम आर के बाद नॉट लग जाएगा। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, सब्जेक्ट, फिर इसके बाद जैसा कि ये तो active voice है, उसी तरह passive voice में अब देखो है क्या, we do not play cricket, object क्या है, ये वर्ब हो गया भाई, ये तो सब्जेक्ट हो गया, ये हेल्पिंग वर्ब हो गया, तो ये ऑब्जेक्ट होगा आपका, ठीक। एट होम क्या होगा, अदर वर्ड हो जाएगा। तो क्रिकेट आपका ऑब्जेक्ट है, क्रिकेट को ले लीजिए, क्रिकेट is subject के बाद हेल्पिंग वर्ब हो गया, इसके बाद नॉट लगेगा क्योंकि निगेटिव सेंटेंस है, तो cricket is not played by us at home, इस तरह से आपका सेंटेंस बनेगा। आप देखेंगे रूल को देखते चलेंगे और फॉलो करते चलेंगे, ठीक है। चलिए अगला इंट्रोगेटिव कैसे करेंगे। इंट्रोगेटिव में क्या करते हैं मेरे बच्चों, वैसे इसको इंट्रागेटिव कहते हैं, लेकिन चूंकि इंट्रोगेटिव भी कह, कह देंगे आप तो कोई बहुत बड़ा अपराध नहीं कर रहे हैं, लेकिन फिर भी अगर सही प्रोनाउंसिएशन देखें इसको तो सही इसका उच्चारण जो है इंग्लिश में इंट्रागेटिव कहते हैं, फिर भी चलिए ठीक है। तो बात करें इंट्रागेटिव की, तो सबसे पहले क्या होगा, जब क्वेश्चन वर्ड अगर दिया है, क्या दिया है, अगर क्वेश्चन वर्ड दिया है तो पहले क्वेश्चन वर्ड लिखेंगे, इसके बाद तब हेल्पिंग वर्ब लिखेंगे, फिर इसके बाद सब्जेक्ट होगा, फिर इसके बाद जो भी रूल है, इसके पहले मैंने आपको बताया सब्जेक्ट के बाद आप लिखेंगे क्या, अ, अ, जो भी वर्ब है उसको आप लिखेंगे थर्ड, यानी verb means third form of the verb, इसके बाद ऑब्जेक्ट तब अदर वर्ड। तो इस तरह से आप इसको बना लीजिएगा, तो ये हो जाएगा इंट्रोगेटिव के लिए। जैसे ये एग्जाम्पल देख लेते हैं, why do you scold Mohan. तो सबसे पहले आपने लिखा वाई क्वेश्चन वर्ड, फिर हेल्पिंग वर्ब, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग मोहन एक वचन है, सिंगुलर नंबर है, इसलिए इज आया। सो वाई इज मोहन सब, और third form of the verb फिर आएगा स्कॉल्डेड, फिर बाई आएगा, फिर उसके बाद object you. So why is Mohan scolded by you. तो ये रहा present indefinite tense my dear students. अब आपको कुछ मैं होमवर्क देना चाहूँगा। जी हाँ, अब मैं सोच रहा हूँ कुछ आपको होमवर्क भी देते चलूँ जिससे आपको थोड़ा प्रैक-, आप थोड़ा प्रैक्टिस कर पाएंगे और जिससे आप कोई अगर दिक्कत भी है तो आप पूछ पाएंगे। थोड़ा प्रैक्टिस करते करते आपको समझ में, में भी अच्छे से आएगा। तो मेरे बच्चों ये आज के लिए होमवर्क है, इसको आप करिएगा और करके आप इसको मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। यानी ये होमवर्क आपको करना कहाँ कहाँ पर है, कमेंट सेक्शन में आप मुझे करके बताइएगा, वहाँ इसका आंसर क्या होगा, ठीक है।
तो अगर पहला सेंटेंस देखें तो क्या है, the gardener yes waters the plant, I do not call him. Third क्या है, why does he not complete his work on time. नीचे है देखते हैं, why does he not complete his work on time. ठीक है, अगला जो है थोड़ा डिफिकल्ट लगेगा, लेकिन आप इसको कोशिश करिएगा, नहीं अगर आएगा समझ में तो I will tell you in the next video. अगले वीडियो में इसको आपको बताऊंगा। क्या है यहाँ, people speak English all over the world. जी हाँ मेरे बच्चों, इसको भी कोशिश करिएगा करने का। अगर नहीं समझ में आया तो मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। कमेंट सेक्शन में सारे एक्सरसाइज को आप करके मुझे भेजिएगा। तो चलिए मेरे बच्चों, यहाँ पर ये वीडियो आज खत्म होता है, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में जल्द। सो जय हिंद एवरीवन, जय हिंद।